नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने channel quick study with SK में। आज पढ़ाई का वीडियो नहीं है, आज मुद्दा है एसएससी रेलवे का, जिसमें कि लाखों अभ्यर्थी, करोड़ों अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा, रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, वैकेंसी पूरी नहीं हो पा रही है। तो इस तरह से आप लोगों को आवाज़ उठानी है सभी साथियों को। आप लोगों ने देखा होगा कि वीडियो में राकेश यादव सर जी, एग्जामपुर वाले सर जी और जो मैथ मस्ती, इस तरह से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो आवाज़ उठा रहे हैं स्टूडेंट्स के साथ। आप लोगों ने देखा होगा कि उनका कोई इसमें स्वार्थ नहीं है, उनका मात्र उद्देश्य है कि आप लोगों के लिए कुछ अच्छा सा कर सकें। तो जब वो लोग आगे आ रहे हैं, सर लोग इतना कर रहे हैं आप लोगों के लिए, तो आप लोगों को सपोर्ट करना चाहिए, अपने हक की लड़ाई लड़नी चाहिए। तो आप लोग जब आगे आएंगे तो ऐसा नहीं है कि आपकी बात नहीं सुनी जाएगी। तो इस तरह से आप लोगों को उनकी बातों को सुनना है और सपोर्ट करना है अधिक से अधिक। सभी विद्यार्थी ट्विटर पर देखिए किस तरह से ट्रेंड चल रहे हैं, तो उसी पर आपको रीट्वीट करना है। आप देखिए, आप देखिए अपनी बात को किस माध्यम से रखेंगे। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, स्पीक, ये हैशटैग लगा के आपको इस तरह से पोस्ट करनी है, SpeakUpForSSCRailwayStudents। इस तरह का मुद्दा ट्रेंडिंग पे चल रहा है, आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है ट्विटर पर, तो सभी लोग देखिए। यह लड़ाई ये किसी एकमात्र व्यक्ति की नहीं है, हम सभी की लड़ाई है, हमको ये लड़नी है, तभी हम लोग सफल हो पाएंगे। इस तरह से आप लोगों ने देखा होगा हमारे भाई बहन सभी साथी किसी भी तरह की तैयारी कर रहे हों, परीक्षा देते हैं, सब कुछ देते हैं, रिजल्ट नहीं आता है, रिजल्ट में धांधलीबाजी हो जाती है, बाद में पता चलता है कि इस तरह से काफ़ी टाइम हो गया, तो तीन साल चार साल निकल जाते हैं पर रिजल्ट नहीं आता है। आपने देखा होगा कि अभी एनटीपीसी और सीजीएल के जो फॉर्म भरे थे, कम से कम ढाई करोड़ लोगों ने फॉर्म भरे थे। या रेलवे एसएससी सीजीएल इस तरह से जो वैकेंसी आती है, तो रेलवे में इतने लोगों ने एनटीपीसी में फॉर्म भरे थे, अभी तक कोई तारीख नहीं आई। हम लोगों से पैसे ले लिए जाते हैं, पाँच सौ छः सौ रुपये ले लिए जाते हैं, उसकी फीस पाँच सौ थी, दो साल हो गए अभी तक कुछ हुआ नहीं। आप देख सकते हैं कि उन लोगों के पास कितना ब्याज आ गया होगा। तो आप लोगों को इस बारे में सोचना चाहिए, यह व्यवस्था बहुत ख़राब होती जा रही है। यदि आप लोग ध्यान नहीं देंगे, अभी आगे नहीं आएंगे तो जीवन, जीवन भर पछताने वाले हैं। तो आप लोगों को अब मुद्दा उठाना है, सभी लोग साथ दे रहे हैं, जितने भी कोचिंग संस्थान हैं सभी लोग सम्मानीय सर हमारे सभी व्यक्ति आगे आ चुके हैं। अब आपको हर तरह से प्रयास करना है कि इस लड़ाई को आगे बढ़ाया जाए। तो आप शांतिपूर्वक जिस तरह से अपना सहयोग कर सकते हैं उस तरह से कीजिए। आप पोस्ट कार्ड के माध्यम से पत्र लिखिए, आप ट्विटर पर हैशटैग जो ट्रेंडिंग कर रहा है उस पर रीट्वीट कीजिए।
जो आपकी बात नहीं सुन रहा है उसके चैनल को डिसलाइक कीजिए, चैनल को नहीं देखना है। जो खबरें आ रही हैं वो आपने देखा होगा, रिया चक्रवर्ती कहीं को सुशांत के इस तरह से न्यूज़ चलाई जा रही है, जबकि युवाओं की आवाज़ नहीं उठाई जा रही है, जो आज का मुद्दा होना चाहिए। इस तरह से हम लोगों के फॉर्म भरा लिए जाते हैं, चुनाव आता है फॉर्म भर जाते हैं, रिजल्ट नहीं आता है। अच्छी खासी मोटी रकम के साथ हम लोगों से पैसा वसूला जाता है और एग्ज़ाम नहीं हो पाते हैं। तो इस तरह से हम लोगों को बस अपनी मांग रखनी है शांतिपूर्वक, यह कोई बुरा कार्य नहीं है। तो आपको लोगों को डरना नहीं है, हमेशा सच का साथ देना है। और इस तरह से आगे आएंगे तो हर कोई आवाज़ उठा पाएगा। जब हम लोग आवाज़ नहीं उठाएंगे तो आज की जनरेशन तो फिर कैसे हो पाएगा ये सब। तो आज सभी लोग इस मुद्दे को बनाते हुए सभी लोग अधिक से अधिक रीट्वीट करें। यह लड़ाई किसी एक व्यक्ति की नहीं है, मैं बार बार कहना चाह रहा हूँ, हर व्यक्ति की लड़ाई है, हर बेरोजगार की लड़ाई है। तो अभी आप आगे आएंगे तो सफलता निश्चित है, क्योंकि अब यह मुहिम छिड़ गई है और अब यह रुकने वाली नहीं है। बड़े स्तर पर इसकी लड़ाई शुरू हो चुकी है। आप लोग देख देख सकते हैं ट्विटर पर, यूट्यूब पर जितने भी सम्मानीय सर हैं, किस तरह से हम लोगों को मार्गदर्शन देने की प्रक्रिया शुरू कर कर दी है सभी लोगों ने। तो इस तरह से हम लोगों को बस सपोर्ट करना है, उन लोगों को मार्गदर्शन दे रहे हैं, पर हम लोगों को साथ तो चलना पड़ेगा ना। तो फिर क्यों इतना सोच रहे हैं आप लोग? सभी लोग आगे आइए। देखिए किस तरह से मुद्दा चल रहा है ट्रेंडिंग। देखिए ट्रेंडिंग में ये मुद्दा आ गया है। देखिए ये आपको रिट्वीट करना है, SpeakUpForSSCRailwayStudents। तो इस तरह से आप लोगों को सामने आने की बात हो गई है, जंग छिड़ गई है। तो आप लोग अपना सहयोग प्रदान करें अधिक से अधिक। ये चार पाँच दिन का चलने वाली मुहिम है और आगे भी ये लड़ाई चलती रहेगी जब तक कि हम लोगों को न्याय नहीं मिल जाता। तो हमारी सरकार से बस यही मांग है कि जो स्टूडेंट इतनी तैयारी करते हैं उनका रिजल्ट नियमित रूप से दे और एक ऐसी व्यवस्था लागू की जाए जिससे कि समय से हर एग्ज़ाम हो, उसका समय निश्चित हो, कब रिजल्ट आना है, कब परीक्षा होनी है, कब परिणाम घोषित होना है। जिस तरह से इंटर हाई स्कूल का पूरा बायोडाटा तैयार रहता है कि कब पेपर होगा, कब रिजल्ट आएगा, हर सत्य की जानकारी रहती है, हर तरह से जानकारी रहती है। पर एसएससी रेलवे इस तरह में क्यों यह जानकारी नहीं रहती? बच्चों को कब एग्ज़ाम होगा, कब क्या होगा, कुछ पता नहीं रहता है। एक बार फॉर्म भरवा दीजिए, फिर जिम्मेदारी ख़त्म थोड़ी हो जाती है। तो इस तरह से आप लोगों को आवाज़ उठानी है। अब मुद्दा बन गया है, सभी का है, एकमात्र व्यक्ति की लड़ाई नहीं है। हम लोगों को आगे आना है। जितना ज, जो जिस तरह से लड़ाई लड़ सकता है अपनी छोटी छोटी लड़ाइयों से ही इस तरह से हम लोग जीत की तरफ जा सकते हैं।
तो यह सभी लोगों को सपोर्ट करना है, अधिक से अधिक सभी लोग सपोर्ट करें, आगे आएँ, लड़ाई लड़ें, ठीक है। आप लोगों को कहीं जाना नहीं है, आप अप-, अपने मोबाइल के माध्यम से या पोस्ट कार्ड के माध्यम से पत्र लिखें, अपनी समस्या लिखें। तो इस तरह से आप लोग को करना ज़रूरी है। अब समय आ गया है, सभी लोग जब आगे आ रहे हैं तो आप लोगों को भी आना है, ठीक है साथियों। तो यही था आज का टॉपिक। तो इस तरह से आज पूरे हर जगह बस यही टॉपिक चल रहा है। तो बस उद्देश्य एक ही है कि इस मुहिम जो छिड़ गई है उसमें जीत जरूर हो, स्टूडेंट के साथ न्याय हो, तो आप लोग इसका हिस्सा ज़रूर बने साथियों, ठीक है साथियों। तो यही था आज का टॉपिक, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।